नमस्कार दर्शकों, यूट्यूब के मेरे चैनल में आप सबका स्वागत है। आज मैं वीडियो लेकर आई हूँ कन्या लगन व मिथुन राशि के जातकों के लिए april 2021 का राशिफल। आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि कन्या लगन व मिथुन राशि के लिए अप्रैल का माह कैसा जाएगा। कन्या लगन का क्या अर्थ है कि आपकी कुंडली में जहाँ आपकी कुंडली बनती है उसमें जो पहला भाव है जिसे लगन कहते हैं, अगर वहाँ पर छः नंबर का अंक लिखा हुआ है इसका अर्थ है आपका कन्या लगन है। और चंद्रमा दशम भाव में बैठा है तीन नंबर के अंक में, इसका अर्थ है आपकी मिथुन राशि है। कन्या लगन व मिथुन राशि के लिए अप्रैल का माह कैसा जाएगा? सबसे पहले हम ग्रहों की स्थिति देखें अप्रैल के माह में कन्या लगन व मिथुन राशि पर। वृश्चिक राशि में केतु विद्यमान है, पंचम भाव में मकर राशि में शनि है और 6 अप्रैल को देवगुरु बृहस्पति जो है कुंभ राशि में चले जाएँगे। माह के आरंभ में मीन राशि में सूर्य बुध व शुक्र की युति सप्तम भाव पर और 13 अप्रैल के बाद सूर्य बुध व शुक्र अष्टम में। माह के आरंभ में मंगल व राहु की युति नवम भाव में वृषभ राशि में और आगे चलकर 13 अप्रैल को मंगल जो है दशम भाव में चले जाएँगे मिथुन राशि में। मिथुन राशि से अगर बात करें तो वृश्चिक राशि के केतु हैं छठे भाव में, अष्टम भाव में शनि महाराज विराजमान है मकर राशि में, जिसके कारण अष्टम में शनि होने से मिथुन राशि की ढैया चल रही है। 6 अप्रैल से देवगुरु बृहस्पति भाग्य भाव में होंगे। माह के आरंभ में मीन राशि में सूर्य बुध व शुक्र की युति और 13 अप्रैल के बाद सूर्य बुध व शुक्र एकादश भाव में होंगे। माह के आरंभ में मंगल व राहु द्वादश में होंगे और 13 अप्रैल के बाद मंगल लगन पर होंगे। मेरा यह मानना है कि अगर आपका कन्या लगन व मिथुन राशि का कॉम्बिनेशन है तो ये जो अप्रैल का महीना है वो आपके लिए 50% तक बढ़िया जाने वाला है, क्योंकि दो बातें हमें ध्यान रखने की जरूरत है। कन्या लगन से अगर हम बात करें तो देवगुरु बृहस्पति जो है छठे हो गए, जो भी पंचम चल रहे थे वो छठे हो गए हैं। और छठे भाव का देवगुरु बृहस्पति दो तीन बातों में टेंशन देते हैं। एक तो हेल्थ की प्रॉब्लम देते हैं और दूसरा क्योंकि सप्तम भाव के स्वामी होकर छठे हुए हैं इसलिए दाम्पत्य जीवन में प्रॉब्लम देते हैं, पार्टनरशिप में प्रॉब्लम देते हैं। और क्योंकि दशम से दशम स्थान का स्वामी छठे भाव में गया है इसलिए कैरियर में भी कुछ सावधानी रखने की जरूरत पड़ती है। लेकिन उधर दूसरी तरफ अगर मिथुन राशि से बात करें तो शनि महाराज अपनी नीच राशि से निकलकर भाग्य भाव में आ गए हैं। भाग्य भाव में देवगुरु बृहस्पति बहुत अच्छा फल देते हैं, तो मिथुन राशि से देवगुरु बृहस्पति बहुत पॉजिटिव हैं। लेकिन इसके साथ साथ ध्यान रखने की बात है कि कन्या लगन और मिथुन राशि में जो है मिथुन राशि पर जो है इस समय शनि की ढैया भी चल रही है। तो मेरा ये मानना है अगर आपका कन्या लगन और मिथुन राशि का कॉम्बिनेशन है तो अप्रैल का महीना आपके लिए 50% के हिसाब से बढ़िया जाएगा कि 50% आपके लिए बढ़िया है, ज़्यादा आपको परेशानी नहीं होगी। पर आप इसमें ये रहेगा कि आप अपने कैरियर में अगर थोड़ी सी सावधानी रखेंगे तो ये समय आपके लिए 60% तक भी बढ़िया हो सकता है। अब कैरियर में क्या सावधानी रखने की जरूरत है? पहली बात कि छठे भाव में गुरु जो है वो शत्रुओं को सक्रिय करता है, इसलिए ध्यान रखिए कि आप जहां भी नौकरी करते हैं वहां पर किसी प्रकार के वाद विवाद से बचें।
क्योंकि आप देख रहे हैं कि दशम भाव पर इस समय मिथुन राशि का मंगल जो आएगा तेरह अप्रैल से, वो इस बात का संकेत देता है, वो मंगल अष्टमेश होकर आएगा कि आपका अपने साथी से कोई वाद विवाद हो जाए और उससे कोई परेशानी हो, इसलिए कार्यस्थल पर वाद विवाद से बचें अप्रैल के महीने में। साथ ही अचानक ही आपका ट्रांसफर होने की संभावना बनती है। और जो सरकारी नौकरी में है उस बात का ध्यान रखें कि तेरह अप्रैल के बाद सूर्य जो है अष्टम में आ जाएंगे, सरकार का कारक सूर्य, इसलिए आप सरकारी नौकरी में हैं और आपका कन्या लगन और मिथुन राशि का कॉम्बिनेशन है तो काम में थोड़ी सी सावधानी रखिए। ये तो है आपकी सावधानी की जरूरत है। और अगर हम कैरियर की बात करें, अगर आप अपनी वर्तमान जॉब को बदलना चाहते हैं, आपको जॉब में प्रॉब्लम चल रही है, आप जॉब बदल सकते हैं, आपको दूसरी जॉब मिल सकती है। भाग्य भाव में देवगुरु बृहस्पति विराजमान है, जहाँ का बहुत शुभ फल देते हैं, उनकी दृष्टि लगन पर है, भाग्य का आपको पूरा साथ मिला हुआ है। और अगर धन के लिए बात करें तो यह कन्या लगन और मिथुन राशि का कॉम्बिनेशन बहुत शानदार है। मिथुन राशि से देखिए एकादश भाव में सूर्य बुध व शुक्र हैं और गुरु यहाँ जो कन्या लगन से छठे भाव में आए हैं, जो धन के कारक हैं, उनकी दृष्टि धन के भाव पर है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और धनेश शुक्र भी जो है तेरह अप्रैल से बुध और शुक्र जो है आपके धन भाव को देख रहे हैं। इसलिए अगर आपका कन्या लगन और मिथुन राशि का कॉम्बिनेशन है तो चौदह अप्रैल से तीस अप्रैल के बीच में आपको धन लाभ हो सकता है। आपको कहीं से धन आने की उम्मीद थी तो वो आ सकता है। साथ ही जो व्यापारी वर्ग अपना व्यापार को आगे बढ़ाने के लिए लोन वगैरह लेना चाहते हैं तो उन्हें कर्जा मिलने में सुविधा होगी, क्योंकि छठे भाव का गुरु जो है कर्जा आसानी से दिला देता है। लेकिन इसके साथ साथ क्योंकि सप्तम भाव का स्वामी छठे भाव में गया, इसलिए दाम्पत्य जीवन में कुछ तनाव या परेशानी हो सकती है। और साथ ही साथ जो व्यापारी पार्टनरशिप में काम करते हैं वो भी ध्यान रखें, पार्टनर से किसी प्रकार का विवाद या तनाव ना हो जाए। गुरु की दृष्टि पंचम भाव पर है, आप संतान प्लान कर सकते हैं। विद्यार्थी वर्ग के लिए समय अच्छा है, विद्यार्थी वर्ग को पढ़ने के और अवसर मिलेंगे। प्रेम संबंधों में मधुरता आएगी, लेकिन इसके साथ साथ अपने स्वास्थ्य का विशेष रूप से ध्यान रखिए, क्योंकि कन्या लगन से जो गुरु छठे भाव में गया है वो हेल्थ से जुड़ी प्रॉब्लम देता है। अगर आपको कोई लीवर की प्रॉब्लम है, डायबिटीज़ है, शुगर रहती है, या फेफड़ों में इन्फेक्शन है, या आपको कुछ पथरी वगैरह है, क्योंकि पंचम भाव में शनि भी इस बात का संकेत दे रहा है कि पेट से जुड़ी प्रॉब्लम आपको परेशान कर सकती है। इसलिए अगर आपका कन्या लगन व मिथुन राशि का कॉम्बिनेशन है तो हेल्थ का विशेष रूप से ध्यान रखिएगा, क्योंकि मिथुन राशि पर शनि की ढैया चल रही है। और साथ ही जो कन्या लगन के जातक रहते हैं वो हेल्थ के हिसाब से थोड़े से कमजोर होते हैं, क्योंकि कन्या राशि काल पुरुष के छठे भाव में आती है और छठे भाव से हम ऋण रोग शत्रु का विचार करते हैं। इसलिए कन्या लगन के जातक अपनी हेल्थ का विशेषकर इस अप्रैल के माह में और जब तक गुरु कुंभ राशि में रहे, कन्या लगन के जातक अपनी हेल्थ का विशेष रूप से ध्यान रखें। तो दर्शकों, ये मेरा वीडियो था कन्या लगन और मिथुन राशि के जातकों के लिए। अगर आपका एक कॉम्बिनेशन बनता है तो फिफ्टी परसेंट तक आपके लिए अप्रैल का महीना बढ़िया जाने वाला है। आप अपनी जॉब को बदलना चाहते हैं, जॉब को बदल सकते हैं, लेकिन इसके साथ साथ ध्यान रखिए कि कार्यस्थल पर किसी प्रकार के वाद विवाद को बढ़ावा मत दीजिए, नहीं तो आपको कोई परेशानी हो सकती है और अचानक ही आपका कोई ट्रांसफर होने की संभावना बनती है। तो दर्शकों, ये मेरा वीडियो था, आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। इसके साथ ही अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी दबा दीजिए, जिससे जब भी मैं अपनी वीडियो अपलोड करूं उसके नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप मेरा वीडियो देख सकें। इसके साथ ही नमस्कार दर्शकों, जय माता दी।